आपका बैंक KYC Reject हो रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ रिजेक्टेड केवाईसी के अंदर लिखा हुआ है bank KYC invalid bank account. तो अगर आपकी भी ये समस्या है तो इस वीडियो को देखिए, मैं आपको यहाँ पे बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन बता रहा हूँ। मैं pf का काम करता हूँ, जो मैं आपको कह रहा हूँ अपने अनुभव के बेस पे कहूँगा, ध्यान से मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, आपका KYC एक्सेप्ट हो जाएगा। देखिए, pf के अंदर यहाँ पे आपका एक नाम है और आपकी एक डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। और बैंक के अंदर में आपका नाम है और आपकी डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का कोई रोल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रोल है आपके नाम का। सिर्फ और सिर्फ किसका रोल है? आपके नाम का, ठीक है। और साथ में रोल है आपके अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड का। तो यहाँ पे जब भी आप KYC लगा रहे हो तो पहला स्टेप आता है कि आपका बैंक वाला ये वेरीफाई करता है जो इसके pf के अंदर नाम की स्पेलिंग है वैसे ही नाम की स्पेलिंग आपके बैंक में भी होनी चाहिए। जैसा pf में नाम है एज इट इज़ नाम बैंक में भी होना चाहिए। आपने जो KYC करते टाइम अकाउंट नंबर डाला है और आपने जो आईएफएससी कोड डाला है वो सही होना चाहिए। ये चीज़ कौन चेक करता है? ये चीज़ चेक करता है बैंक। तो ज़्यादातर KYC अगर रिजेक्ट हो रहे हैं तो वो रिजेक्ट बैंक की तरफ से किए जाते हैं। और उसमें भी मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण ये है कि बहुत बार आपके बैंक खाते के अंदर आपके नाम की स्पेलिंग अलग होती है आपके pf अकाउंट से। तो pf के अकाउंट में आपका कौन सा नाम होगा? pf अकाउंट में आपका वो नाम होगा जो आपके आधार कार्ड पे मेंशन होगा। लेकिन कुछ बैंक ऐसे होते हैं जिनका फॉर्मेट इस तरह से है जहां पे वो आपका नाम लिखते हैं, उसके बाद सन ऑफ लिखते हैं, उसके बाद आपका फादर नेम लिख देते हैं। ये खास तौर पे मैं पीएनबी की अगर बात करूं तो पीएनबी में इस तरह का फॉर्मेट रहता है जहां आपका नाम सन ऑफ उसके बाद फादर नेम रहता है। इस तरह के फॉर्मेट का अगर आप KYC लगाओगे तो वो आपका बैंक वाला रिजेक्ट कर देगा, भले ही आपका नाम जो है वहाँ सही है तो भी रिजेक्ट कर दिया जाएगा क्योंकि उसके आगे सन ऑफ लगा हुआ है। बहुत बार बैंक क्या करता है, बहुत बार बैंक आपके नाम के पहले श्री लगा देता है, उसके बाद आपका नाम लिखता है, तो वो भी गलत माना जाएगा। बहुत बार एचडीएफसी जैसे बैंक है वो आगे जो है मिस्टर लगा रहा है, उसके बाद आपका नाम लिख रहा है, तो ये मिस्टर अलग से सैल्यूटेशन में गिना जाएगा, इसे नाम का हिस्सा नहीं माना जाता है। जो आपका नाम होगा वो एक वैलिड चीज़ मानी जाएगी। लेकिन बहुत बार ना क्या करता है कि जो नाम है, प्राइमरी मेंबर का जो नेम है उसके अंदर ही मिस्टर लगा दिया गया, तो ये चीज़ pf जो है एक्सेप्ट नहीं करता है और बैंक के तरफ से ही आपका ये रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अब आप समझ चुके हैं कि आपका जो रिजेक्ट हो रहा है मुख्य तौर पे रिजेक्ट का रीज़न एक होता है आपका नाम की स्पेलिंग। दूसरा जो रीज़न होता है वो होता है आईएफएससी कोड। आईएफएससी कोड में क्या होगा, बहुत बार बैंक के ब्रांच का कोड चेंज हो जाता है।
कोड चेंज होने से या तो आप ब्रांच चेंज कर रहे हो या फिर बैंक जो है एक जगह से दूसरे जगह चला गया, इसकी वजह से, मर्जर की वजह से आपका आईएफएससी कोड चेंज हो गया है। तो आपका आईएफएससी कोड चेंज होने से भी बैंक जो है वो आपको नया आईएफएससी कोड लगाना ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो भी आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो अब आपको ध्यान किस बात पे देना है, अगर आपका KYC Reject हो रहा है तो सबसे पहला ध्यान आपको नाम के ऊपर देना है। एज it is नाम होना चाहिए, जैसा PF में है वैसा होना चाहिए। जॉइंट अकाउंट मत लगाइए। सन ऑफ करके लिखा हुआ है तो आप पीएनबी में जा सकते हैं, या और बैंक्स भी होते हैं जैसे यूनियन बैंक है, उनका भी फॉर्मेट इस तरह सन ऑफ करके है, तो आप वहां जा सकते हैं और उन्हें बोल सकते हैं कि सर हमारी इस तरह से समस्या है, हमारा जो नाम के आगे सन ऑफ लगा हुआ है इसको हटाना है। ठीक है, ये चीज़ कर सकते हैं पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई और बैंक हो जहां सिर्फ और सिर्फ आपका नाम हो, आपका नाम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बैंक आप लगा सकते हैं। इस बैंक का चेक या फिर नेम प्रिंटेड कैंसिल चेक होना चाहिए, या फिर पासबुक स्टैंप जिस पे लगी है और सिग्नेचर हो रखा हो, ऐसा बैंक आप लगा सकते हैं। ये दो सॉल्यूशन मैं आपको कह रहा हूँ, या तो बैंक में जाके नाम अपना ठीक करा लीजिए, या फिर कोई और बैंक है उसको लगा दीजिए। अगर कोई और बैंक भी नहीं है और नाम ठीक करने में दिक्कत है तो आप फिर एक नया खाता खोल लीजिए। नया खाता ग्रामीण बैंक में मत खोलना, पेटीएम वाला मत लगाना। यहाँ पे आप सरकारी बैंक का जो ब्रांच के अंदर जाके आ, खोला जाता है अकाउंट, वो खोल के आप लगाइए। सबसे पहले बैंक से वेरीफाई होगा और बैंक से वेरीफाई होने के बाद फिर आगे आ, आपका एम्प्लॉयर वेरीफाई करेगा, तब जाके आपका KYC हो जाएगा। एक बार KYC हो जाए उसके बाद टेंशन नहीं है, उसके बाद आपका सही मामला बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ आप देख लीजिए, यहाँ पे जो मेंबर का रिजेक्ट किया गया था, इनवैलिड बैंक अकाउंट नंबर कह के रिजेक्ट किया गया था, और उसके बाद मेंबर ने लगाया था डिटेल, तो उसके बाद ये वेरीफाई हो गया था। स्टार्टिंग में ये वेरीफाई बाय बैंक हो चुका था, लेकिन आज के टाइम पे अगर आप लगाएंगे तो कंपनी से अनिवार्य है होना। कंपनी से होने के लिए आपको एम्प्लॉयर को बोलना पड़ता है, बहुत बार एम्प्लॉयर बिना बोले नहीं करते हैं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अगर आपको लगा हो कि मैंने आपकी कुछ हेल्प की है, ज़रूर से चैनल को सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके। आपका सब्सक्राइब करने से ये जो काम की जानकारी है, ये जो प्रैक्टिकल जानकारी है, ये ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचती है। आपका कोई पैसा नहीं लग रहा है। रिक्वेस्ट करूंगा आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।